कुछ सांसदों की टिकट काटेगी भाजपा तो कुछ के क्षेत्रों में हो सकता है फेरबदल। हैवीवेट सांसदों के टिकटों को लेकर संशय बरकरार। लोकसभा चुनाव के लिए प्रत्याशियों की पहली सूची में प्रदेश की इक्यावन सीटों के लिए उम्मीदवार घोषित कर चुकी भाजपा की दूसरी सूची से यदि उत्तर प्रदेश गायब था तो यह आकरण नहीं है। उत्तर प्रदेश में सहयोगियों समेत सभी 80 सीटें जीतने का लक्ष्य तय कर चुकी भाजपा प्रदेश की बची हुई 24 लोकसभा सीटों के लिए एक एक नाम पर गंभीरता से मंथन कर रही है। माना जा रहा है कि भाजपा बंधी हुई सीटों के लिए प्रत्याशी घोषित करते हुए कई सांसदों की टिकट काट सकती है तो इक्का दुक्का सांसदों के लोकसभा क्षेत्र में बदलाव के भी आसार हैं। भाजपा को प्रदेश में लोकसभा चुनाव के पहले, दूसरे, पांचवें और सातवें चरण की तीन तीन, तीसरे व पांचवें चरण के पांच पांच तथा चौथे चरण की दो सीटों के लिए प्रत्याशी घोषित करने बाकी हैं। भाजपा ने बीती दो मार्च को जारी की गई प्रत्याशियों की पहली सूची में इक्यावन सीटों के उम्मीदवार घोषित किए थे। इसके अलावा पार्टी ने पाँच सीटें सहयोगी दलों को दी हैं। इसमें बिजनौर व बागपत, रालोद, मिर्जापुर व रॉबर्ट्सगंज, अपना दल एस तथा घोसी सीट सुभासपा को दी गई है। अब भाजपा को विशेष 24 सीटों पर प्रत्याशी घोषित करने हैं। इन 24 सीटों में 19 भाजपा के कब्जे में है। पाँच सीटों पर उसे वर्ष 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में हार का सामना करना पड़ा था। हारी हुई पाँच सीटों में रायबरेली, सहारनपुर, मुरादाबाद, मैनपुरी और गाजीपुर शामिल हैं। जीती हुई सीटों में से कुछ ऐसी हैं जिन पर भाजपा ने हैवीवेट सांसद हैं। इनमें संतोष गंगवार की बरेली, बृजभूषण शरण सिंह की कैसरगंज, मेनका गांधी की सुल्तानपुर, केंद्रीय राज्य मंत्री जनरल बीके सिंह की गाजियाबाद, वरुण गांधी की पीलीभीत, डॉक्टर रीता बहुगुणा जोशी की प्रयागराज, सत्यदेव पचौरी की कानपुर और पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रहे रमापति राम त्रिपाठी की देवरिया सीट शामिल है। सपा से अलग होकर राष्ट्रीय शोभित समाज पार्टी बनाने वाले स्वामी प्रसाद मौर्य की सांसद पुत्री संघमित्रा मौर्य की बदायूं सीट पर भी भाजपा ने पत्ते नहीं खोले हैं। माना जा रहा है कि ऐसी सीटों समेत कुछ अन्य सीटों पर भाजपा सिटिंग सांसदों के टिकट काट सकती है। बागपत सीट को रालोद को देने के बाद यहां से भाजपा के सांसद सत्यपाल सिंह को भाजपा कहां समायोजित करती है, इस पर भी निगाहें होंगी। इसके अलावा भाजपा को बाराबंकी सीट पर भी निर्णय करना है। इस सीट के वर्तमान सांसद उपेंद्र रावत को पार्टी की ओर से फिर से टिकट दिए जाने के बाद उनका एक आपत्तिजनक वीडियो वायरल हुआ था। रावत ने इंटरनेट मीडिया पर घोषणा की थी कि जब तक वह इस प्रकरण में निर्दोष साबित नहीं होते, वह चुनाव नहीं लड़ेंगे। इस सीट पर प्रत्याशी घोषित करना बाकी सहारनपुर, मेरठ, गाजियाबाद, अलीगढ़, हाथरस, मुरादाबाद, फिरोजाबाद, मैनपुरी, बदायूं, बरेली, पीलीभीत, कानपुर, रायबरेली, कौशाम्बी, बहराइच, कैसरगंज, सुल्तानपुर, फूलपुर, इलाहाबाद, मछली शहर, भदोही, देवरिया, बलिया और गाजीपुर।